हेलो फ्रेंड्स, maya का एक बहुत ही कॉमन इशू है रेफरेंस इमेज लोड करने का प्रॉब्लम। कई बार हम किसी एनिमेशन को करने के लिए रेफरेंस लेते हैं, जिसके लिए हम रेफरेंस इमेज को इंपोर्ट करते हैं अपने image plane पर, और फिर भी हमारे पास काफी इश्यूज आते हैं और वो रेफरेंस इमेज या तो अपलोड नहीं होती है या तो किसी रीजन की वजह से वो चलती नहीं है। सो आज का जो हमारा वीडियो है वो एक क्विक ट्यूटोरियल है इसी सॉल्यूशन के बारे में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर एक रेफरेंस लिया है जंप एनिमेशन का। अब इस जंप एनिमेशन के इस रेफरेंस को मैंने इमेज सीक्वेंसेस में ब्रेक कर दिया है। अगर मैं इसे प्ले करूं तो आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर कि मैंने ये जो पूरा वीडियो है उसको इमेज सीक्वेंसेस में ब्रेक कर लिया है। नाउ इस इमेज सीक्वेंस को मैं इंपोर्ट करना चाहता हूं अपने maya में, ताकि जो मैं एनिमेशन बनाऊं उसके लिए मैं इस रेफरेंस को ले सकूं। सो फ्रेंड्स, इसके लिए हम अपने साइड व्यू में आते हैं और यहाँ पर आकर हम image plane में इंपोर्ट इमेज पे क्लिक करते हैं और अपने इमेज सीक्वेंस को के फर्स्ट फ्रेम को यहाँ हम पिक कर लेते हैं, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब जैसे ही मैं इसे यूज इमेज सीक्वेंस पर क्लिक करता हूं तो आप यहां देख रहे हैं कि यहां पर मेरे पास एक एरर आ जाता है कि unable to load the image file, यानी इसने एक सिंगल इमेज को तो इंपोर्ट कर लिया, लेकिन जब मैं सीक्वेंस को इंपोर्ट कर रहा हूं सो उस केस में ये इमेज सीक्वेंस को इंपोर्ट नहीं कर पा रहा है। इसका सॉल्यूशन बहुत ही आसान है। इसके लिए हमने आफ्टर इफेक्ट में जाना है और हमने अपने कॉम्पोजिशन पर क्लिक करना है और इस सीक्वेंस को रेंडर कर लेना है। इसके लिए हमने यहाँ पर क्विक टाइम को चूज करना है। क्विक टाइम को चूज करने के बाद हमने इसका रेंडर निकाल लेना है। Now friends, अब मैं ये जो image plane है इसे यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और वापस से मैं व्यू में जाकर image plane में इस बार इंपोर्ट मूवी करता हूँ और इंपोर्ट मूवी करके मैंने जहाँ पर इसको रेंडर किया है उस लोकेशन को पिक कर लेता हूँ और अपने इस क्विक टाइम के वीडियो को इंपोर्ट करता हूँ। Now friends, आप देख सकते हैं कि हमारा क्विक टाइम का ये वीडियो यहाँ पर है और अगर मैं इसे प्ले करूँ तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा वीडियो है, मैं अराउंड हंड्रेड फ्रेम्स यहाँ पर कर लेता हूँ टेंटेटिवली चेक करने के लिए। और now friends, आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो हमारा वीडियो रेफरेंस है वो एनिमेशन करने के लिए तैयार है और आप इसे इजीली अपना एनिमेशन कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको आपका सॉल्यूशन मिल चुका होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक्स और कमेंट के माध्यम से हमें अपने थॉट्स साझा करें। अगर आपकी कोई स्पेसिफिक क्वेरी है तो भी आप हमें कमेंट के माध्यम से शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सब ख्याल रखें अपना, अपनों का और हमारे इस समाज का। धन्यवाद।